Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट एग्जाम के लिए मिनिमम एज 17 इयर्स है और ये हर साल जिस साल नीट होती है उस साल थर्टी फर्स्ट दिसंबर को होनी चाहिए। जिस साल नीट का एग्ज़ाम होता है यानी कि neet 21 के लिए मिनिमम एज की बात करें तो 17 इयर्स होनी चाहिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 तक। अभी इसी मिनिमम age criteria को Delhi High Court में एक नीट स्टूडेंट द्वारा चैलेंज किया गया था। स्टूडेंट का कहना था कि जेईई मेन की तरह नीट एग्जाम के लिए भी मिनिमम एज 15 इयर्स रखी जाए। इस पिटीशन को Delhi High Court ने डिसमिस कर दिया है और पिटिशनर पर टेन थाउजेंड रुपीज़ का फाइन भी लगा दिया है। Delhi High Court ने कहा है कि ऐसा कोई रीजन नहीं बनता है कि नीट के एग्ज़ाम के लिए मिनिमम एज रिड्यूस की जाए। स्टूडेंट की एज थर्टीन मंथ कम पड़ रही थी, इस कारण उसने ये याचिका दायर की थी। तो मैं आपके नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि neet 21 एग्ज़ाम के लिए मिनिमम एज तो 17 ईयर्स से थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 को होनी चाहिए। साथ में मैक्सिमम एज लिमिट का अभी मैक्सिमम एज लिमिट अभी कोई नहीं है। इसका सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। जब तक इसका कोई डिसीजन नहीं आता है तब तक 17 इयर्स के अबोव एज के सभी कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हो, वो एडमिशन ले सकते हैं। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझा है। तो आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।